चाल चत्र अभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं हमारे अभ्यान का सहयोग करने के लिए वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दिये गए लिंक पर जाएं नया जमाना आएका नया जमाना आएका बहुत बहुत अज़े बाद मन्ज में बेटे सभी तिक्रज व्यक्टिगान सांसर्थ बिनोई जी शत्रुगन जी प्रकाश जी और सब दोस्तों मैं आपको अपने बारे में थोड़ा बताना चाहते हूं आप शायद मुझे आट्रिस के रूप में जाते हैं वो तो मेह हूँ भी और बहुत गर्व है मुझे लेकिंग मैं इस से जादा गर्व मुझे इस बाता है कि मैं कैफी आजमी की बेटी हूँ कैफी आजमी CPI के मेंबर रहे शुरू से लेकर आखिर तक और जो उनकी सबसे बड़ी पूजी थी वो था उनका CPI का कार्ट जो हमेशा उनके पॉकिक में रहता था मैं उस कैफे आजमी की बेटी हूँ हमें गर्व था अपनी गंगा जम्नी तहसीर पर हमें गर्व था हमारे सामप्रदाइक सद्धावनों पर हमें गर्व था इस बात पर कि औरतों को बराबरी का दर्जा यहां मिलता है हमें गर्व था इस बात का कि हमारे जो लोग थे वो गरीबी की बार में सोचते थे वो चाहते थे कि यह दुन्या बेहतर बनी मैं उस कैफे आजमी की बीटी जी थी मैं उन्हीं के एक शेर से पने बात शुरू करना चाहती हूँ जो शेर उन्होंने लिखा था और मुझे लगता है यह कनहिया के लिए ही लिखा था क्योंकि कनहिया यह संदेश लेकर आगे पढ़े लिए प्यार का जश्च नई तरह मनाना होगा गम किसी दिल में सही गम को मिटाना होगा तो हम यहां तनहिया के लिए आए हैं प्रचार करने के लिए आए हैं बहुत सारी बाते प्रकाश जी ने जो कही है उनसे मैं बिल्पल सहवत हूँ उन्हें नहीं दोरा होगी लेकिन सची बात को यह है कि यह चुनाव जो है वो बहुत महाटकुब्डूर ने चुनाव है इसलिए कि इस देश का भविश्य इससे फैसला होगा कि इस देश का भविश्य बजागर होगा है या खराब होगा और कनहिया जो है वो एक सिपल है वो एक विचार धारा है वो सिर्फ एक इनसान नहीं है वो प्रगती शील विचार धारा है वो ऐसे विचार धारा है जो गरीबों के बारे में बात करते है जो महिलाओं के बारे में बात करते है जो नाइंसाभी के बारे में है जो संपधाइक संभावना के बारे में बात करते हैं और सबसे ज़्यादा बड़ी बार ये है कि वो एक नौजवान है आप लोगों को शायद ये आखने मालू होंगे कि इस देश के पचास पीसदी लोग तीस साल की उमर से कम है अब आप देखिए हैं कि ये हमारे मुल्क में कितनी बड़ी एक टाकत है लेकिन इस टाकत को खत्र किया जा रहा है क्योंकि हमारा जो नौजवान है उसके पास नौकरी नहीं जो आखने हमारे सामने आते हैं वो ये है कि पिछले 45 बरस में ऐसी बेरोज़गारी कभी नहीं आई है हिंदुस्तान में 6.1% The figures are so shocking प्रकाश के 58% जो ग्रैजवेट्स हैं उनके पास 62% 62% जो पॉस्ट ग्रैजवेट्स हैं उनके पास नौकरी नहीं नहीं आज़ ची सरकार है वो आई की ये बादा करके के हम दिकास रहेंगे हम गरीबी हटाएंगे हम नौकियां दिलवाएंगे तो कहां है वो नौकिया क्या गरीबी कम हुई क्या महिलाओं को जादा सुरक्ष कुश किया ये पता चला है के विकास के नाम पर जिस बीजेपी सरकार ने वोट लिये थे अगर वो सही मानों में और सक्षी इमानदारी से अपना काम करती है तो आज उनको जो करना पड़ा है वो करना ही नहीं पड़ा वो विकास की बात करते हैं वो विकास हमको दिखाते हैं और हम उनकों दुबारा वोट देतें लेकिन वो अच्छी तर से जानती है कि जो उन्होंने वखपका हैं वो वादे पूरे नहीं हुएं। और इसले जो उनका पुराना खेल है कि किस तरह से संप्रदाइग दंग्ये करवाएं जाएं। किस तरह से हिंदू-मस्लिम, हिंदू-मस्लिम, हिंदू-मस्लिम के नाम पर लोगों का पटबारा किया जाए? किस तरह लोगों के बीच में ये प्रकत प्यलाएं, छूते इर्जाम लगाएं? हमको बहुत खबड़दार रहना हो क्योंकि हमारी जो सबसे बड़ी शक्तिह ऐ वो है हमारा समिधार हमारा समिधार जो हमको बराबरी का हम देता है और अरक मर्द को गरीब और अमीर को बड़े और बुड़े को बच्चे को देते और इस समिधान को बचाने के लिए ये जरूरी है कि हम कनहिया को बेजीज़क अपना वोट दें कनहिया वो एक लड़का है जिस पे मुरे पूरी तरह से विश्वास है कि उसको हम सांसत में पहुचाएंगे तो जो हम अध है वो बाट वो जरूरा के लेकर आएगा हमारे देश को कनहिया जैसे नेताओं की जरूरत है हमारे देश को एक इंकिलाब की जरूरत है मैंने पिता जी ने कहा था कोई तो सूच चुकाए कोई तो जिम्मा ले कोई तो सूच चुकाए कोई तो जिम्मा ले उस इंकिलाब का जो आज तक उधार जो है मुझे यकीन है कि हमारे कनया उस उधार को चुकाने में सबसे पहल करेंगे और इसलिए मैं आप सब लोगों से उधारिश करती हूँ कि जो छूती इर्जाब उनके लगाये जा रहा है जो बार बार ये जूत बोला जाता है कि वो देश्ट रोही है जो बार बार ये कहा जाता है कि वो टुब्रे टुब्रे ग्याई का हिस्सा है ये सब जूत है ये साबित हो दिया कि ये जूत है इन पे जो इह जाब लगाये तो गलत है इसके बावजूद जूट पे जूट जूट पे जूट पे जूट बोला जा रहा है और क्यों बोला जा रहा है क्योंकि उन लोगों को खत्रा है कि सच्च मुझ तनया कर दिल जीच चुका है सच्च मुझ तनया सांसर पे पहुँच जाएगा संसं में पहुँच जा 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 जाए और इस लिए वो छूज बोलते हैं तो दोस्तों हमारे लिए जो समझनी की बात है वो ये है कि सामपरदा दय्ट लंगे करवाने वाले जो लोग है सामपरदा दय्ट लंगे यूही नहीं हो जाता, वो राय जाता है, और ये देखा गया है कि जब भी इलेक्शन नस्धीक आता है, तो उसका इस्तेमाल ज़र्फी होता है हम को इस शडियंत्र में नहीं पसना है हमको कहना है कि हमारे मुद्दे क्या है हमारे मुद्दे हिंद्दू और मुस्लिम का भेट पाव गई है हमारे मुद्दे हैं नौकरी हमारे मुद्दे हैं रोटी, कपड़ा, मकान हमारे मुद्धे हैं महिलाओं की सुरक्षा हमारे मुद्धे हैं भाई चारा हमारे मुद्धे हैं इनसान दोस्ती कौन देता है ये बादा दोस्ती का वो जो नफरत प्हलाता है या वो जो प्यार की बात करता है तैसला आप के हाथ में है मुझे यकीन है कि इतने प्रूप में आप लोग जो यहां आएं है और इतनी गोर से हमारी बात सुन रहे है मैं जानती हूँ कि आप उस लोग से बाकिफ है कि हमारी सब्सक्राइब ने हमको जो हख दिया है वो हख पूरी तरह से हख को बराबरी देता है और वो हख है आपका वोट एक इनसान एक वोट जो वोट आपके हाथ में है वो वोट आपको पूँच नीज जवाल उड़ा इतनी वो मुसलिक अज़व चीजों से आगे बढ़ा कर आपको बराबरी का दर्जा देता है और इसलिए इस वोट को गवाईए मत ये वोट बठने मत दीजिए ये सोच ये मुसल्मान है तो मुसल्मान को ही वोट देगा ये बहुत गलत बार क्योंकि सबसे पहले तो हम हिंदुस्तानी है और हिंदुस्तान इतना खुबशूरत मुलकिसी है इगा हिंदु, मुसल्म, सी, हिसाई सब के सब भाईचारे से एक साथ जियें ना के वो शडियंत्र की तौर पर राज़ूतिक फाइदे के लिए बांटे जाए तो आप ये समझे जाज़ से ओके अपने मजभ से ओके हमारा मजभ है के हम हिंदुस्तानी है और हमारा मजभ है हमारा मुल्क का सब्विदान जो हमको बराबरी का हख देता है और हम उस सब्विदान के नाते एक ऐसे नौज़वान लड़के को अपना पोड देंगे जो उस सब्विदान की रक्षा करने के लिए अपने पूरे बन से लगावा है, उस जूते इंसाम लगेवे हैं, लेकिन वो डट के इनसाफ के लिए लडाई करता है, वो डट के पूरे इनकुस्तान के लिए लडाई करता है, देखे, आठ बोली चाहती है, कि जब आप गोर से सुनिए मेरी बात एक बात दोली जाती है कि जब मेंडग को मेंडग को अगर आप उबलते में पानी में ड़ाए तो वो मेंडग उचल कर बाहर आ जाता है और हो बन जाता है लेकिन अगर आपने मेंड़ को कुणकु ने पानी में डाला इरे धीरे आपने आग बढ़ाई तो मेंड़ को पता नहीं चलता और वो अपनी मौत पे पहुँच जाता है हमें अवगर करना है और इस बार कर ध्यान रखना है कि हम उन मेंड़ की तरह नहीं हो जिनके चारों अत्राप सांफरदायक्रा का जहर खेलाया जा रहा है हमको उचक के बाहर निकलना है अपनी रक्षा खुद करना है हम कनया को वोट देते हैं तो अपनी रक्षा को वोट देते हैं हम से ये कहल आता है हमारे जो विरोधी है वो ये कहते हैं कि कनईया को हो लागा, टुक्रे टुक्रे गैंका एक लड़ का है, कनईया के लिए नचन जिआ आती है, तो क्या ये शोबा देता है, कि आप एक इतने बड़े डल के, राज़्टेतिक डल के, आप लीडर है और आप इस तरह से औरतों की बात करते हैं, कि इस कि इस तरह से होती है, आप खुछ सोचिए, कि जो इस तरह की जबान इस्तिमाल करती है, वो क्यूं करती है, क्यूंकि वो डरे वे हैं, उनको घबराहट है, उनको इस बार का इल्म हो गया है, कि बेगु सराई की जंता, एक मज साथ खड़े होकर, कनईया को ही बोड देगे, मैं आपना भाशन कतम करने के साथ साथ, आपको एक नारा सिखाना चाहते हो, सब से पहले मैं चाहते हूं कि आप सब लोग अपना सीधा हाथ उपर करें, सब लोग सब लोग सीधा हाथ उपर करें, मुठी बनाएं, मुठी बनाएं, मुठी बनाने से ताकत आती है, और गग गगन चुप्वाज में मैं बोले कि घठाने गोले किया खायगा? गगन चुप्वाल कि अवाज में कमाने वाला आपको पीछे भी चितने लोग हैं मैं चाहिए हर इंसान की मुणती बनी हुए रहे सब लोग आप लोग खड़े हो जाएए हैं भाही हो बेनों जो मेरे साथो है जमाने वालब है है नया जमाना है बहुत बहुत धन्यवाद जैहे अजी भरा पाल ze जेखरी आदाल्ग! जेखरी आदाल्ग! जेखरी आदाल्ग!